Question number five की तरह ही है, लेकिन इसमें क्या दे दिया है, सम दिया हुआ है, कितना वन, और प्रोडक्ट कितना दिया हुआ है, माइनस का सिक्स दिया गया है, और क्यूटी की वैल्यू निकालनी है। ठीक है, तो क्या लिखेंगे, सॉल्यूशन नंबर सिक्स, ठीक है ना, लिखेंगे गिवन दिया हुआ है हमें sum of zeros, sum of zeros का आंसर हमें इस वाले क्वेश्चन में गिवन है। तो सम ऑफ जीरोस का मतलब क्या है, अल्फा प्लस में बीटा, ये किसके इक्वल दिया हुआ है, वन के इक्वल दिया हुआ है। और दूसरी चीज़ भी हमें गिवन है, प्रोडक्ट ऑफ ज़ीरोस, तो प्रोडक्ट ऑफ ज़ीरोस का जो आंसर है वो अल्फा मल्टीप्लाई बाय बीटा, ये कितना दिया हुआ है, माइनस का सिक्स। ठीक है, अब हम लोग क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल निकालेंगे, तो सेम लिखेंगे quadratic polynomial, quadratic polynomial is equal to x, x नहीं यहाँ पे टी ही लिखेंगे, ठीक है ना, क्यू टी, क्यू टी, ठीक है, ये किसके इक्वल हो जाएगा, के तो रहना ही रहना है, और t square minus sum of zeros, ठीक है ना, मतलब अल्फ़ा प्लस बीटा टी और अल्फ़ा मल्टीप्लाई बाय बीटा, ठीक है। तो क्यू टी की जो वैल्यू होगी वो होगी के टी स्क्वायर माइनस का वन टी प्लस माइनस का सिक्स, ठीक है। तो फाइनली क्यू टी जो होगा वो इक्वल हो जाएगा के टी स्क्वायर माइनस का सिंपल टी माइनस का सिक्स, ठीक है ना। फिर सम सेम लिखेंगे कि at t equals to zero seconds Q T की वैल्यू फोर्टी एट मीटर होगी, क्योंकि सब के सब जो है वो फोर्टी एट फीट से ही ड्राइव कर रहे हैं, ठीक है ना, जंप कर रहे हैं। तो अब हम लोग लिखेंगे कि put t equals to zero, ताकि हम के की वैल्यू कैलकुलेट कर पाएँ। तो सबसे पहले तो क्यू टी पूरा नोट कर लेंगे, क्यू टी की वैल्यू क्या है, equals to k t square minus का टी माइनस का सिक्स, ठीक है।
और t की जगह हम क्या पुट कर देंगे, ज़ीरो पुट कर देंगे। ओके, ये हो जाएगा k, ये हो जाएगा ज़ीरो का स्क्वायर, ज़ीरो माइनस का सिक्स हो जाएगा। तो फाइनली यहाँ पे फोर्टी एट लिखेंगे क्यू ज़ीरो की वैल्यू, और यहाँ पे k zero minus zero finally minus का सिक्स आ जाएगा, और सिक्स की वैल्यू नीचे कर देंगे तो फोर्टी एट अपॉन में माइनस का सिक्स, ये इक्वल हो जाएगा k के, सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्स एट ज़ा फोर्टी एट, और k की वैल्यू किसके इक्वल हो जाएगी, माइनस का एट के इक्वल हो जाएगी। ओके, क्योंकि माइनस तो हमेशा ऊपर ही रहता है। उसके बाद हम लोग यहाँ पे पुट कर देंगे क्या कि put the value of k, value of k in equation one, equation one में k की वैल्यू को पुट करेंगे। तो इक्वेशन वन हम लोग इसको कह देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले तो नोट करेंगे क्या था, Q T equals to K bracket में टी स्क्वायर माइनस का टी माइनस का सिक्स, और k की वैल्यू कितनी आई है, माइनस का एट आई है, तो k की जगह क्या लिख देंगे, माइनस का एट लिख देंगे, ठीक है। और फाइनली माइनस का एट सबसे जाएगा तो मल्टीप्लाई होगा, तो पहले ये टी स्क्वायर से होगा, फिर माइनस का एट माइनस के टी से मल्टीप्लाई होगा, फिर माइनस का एट माइनस सिक्स से मल्टीप्लाई होगा, ठीक है ना। और फाइनली ये हो जाएगा टी स्क्वायर, और माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, और यहाँ पर भी माइनस माइनस प्लस, हम्म, कितना हो जाएगा, एट सिक्स ज़ा फोर्टी एट हो जाएगा। इसको इरेज कर देंगे, ठीक है। और यहाँ पे हमारा यही फाइनल आंसर होगा, Q T is equal to minus का एट टी स्क्वायर, ठीक है, प्लस में एट टी प्लस में ट्वेंटी एट, ये हो जाएगा सी ऑप्शन हमारा करेक्ट, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चंस जो हैं कई बार प्रैक्टिस करने होंगे तब जाके ये क्वेश्चन सॉल्व हो पाएंगे, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया है क्वेश्चन नंबर सेवन में कि द जीरोस ऑफ पॉलिनोमियल, आपको गिवन है पॉलिनोमियल क्या, आर टी की वैल्यू माइनस का ट्वेल्व टी स्क्वायर प्लस में k माइनस थ्री टी प्लस में फोर्टी एट, ठीक है ना, फोर्टी एट। और एक जीरोस दूसरे का एडिटिव इनवर्स है, ठीक है ना, मतलब एक अगर ए है तो दूसरा माइनस का ए, ठीक है ना। तो लेट मान लेंगे कि alpha equals to A and beta equals to minus का ए, बिकॉज, ठीक है ना, लिख देंगे because one zeros, one zeros is an additive, additive inverse of other. ये आपको याद रखना है, ठीक है ना। एडिटिव इनवर्स का मतलब है कि एक अगर पॉजिटिव है तो दूसरा नेगेटिव होगा, अगर हमें नेगेटिव दिया हुआ है तो दूसरा वाला पॉजिटिव हो जाएगा, ठीक है ना, ये आपको याद रखना है। उसके बाद जब हम लोग कंपेयर करेंगे तो ए की वैल्यू क्या हो जाएगी, माइनस का ट्वेल्व, बी की वैल्यू के माइनस थ्री और सी की वैल्यू फोर्टी एट हो जाएगा, ठीक है। तो हम लोग क्या लिखेंगे नाउ, अब हम लोग लिखेंगे अल्फा प्लस बीटा ये किसके इक्वल हो जाएगा, माइनस बी अपॉन में ए के इक्वल होगा। तो अल्फा की जगह हम लोगों ने क्या माना था, ए, और बीटा की जगह माइनस ए, ठीक है ना। और माइनस देखिए यहाँ पे बी की जगह हम लोग क्या लिखेंगे, ये पूरा किसकी वैल्यू है, बी की वैल्यू है के माइनस थ्री, और ए की वैल्यू क्या है, माइनस का ट्वेल्व है, और सी की वैल्यू क्या है यहाँ पर फोर्टी एट है। तो फाइनली यहाँ पे हम लोग लिखेंगे के माइनस थ्री, ठीक है। और यहाँ पे तो क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा, क्योंकि ये दोनों आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे। और यहाँ पे माइनस का के और माइनस माइनस प्लस का थ्री हो जाएगा, के माइनस का है लेफ्ट साइड आके प्लस का के हो जाएगा और यहाँ पे थ्री आ जाएगा। और फाइनली के की वैल्यू किसके इक्वल हो जाएगी, के इक्वल हो जाएगा थ्री के, ठीक है ना। तो ये होगा इस वाले क्वेश्चन का सॉल्यूशन, ठीक है।